और वोई जांसी में व्यापारी राजू कमराया का दिंदाहाडे अपरण करनी का मामरा सामे आया आपको बता दें कि अपरण मामरी में एक दिन के बाद भी पुलिस के हाथ खाली है पुलिस की वर्दी में संदिक्दों ने व्यापारी का अपरण किया था शेहर कुत्वाली के मिशन देके लाके से व्यापारी का आपररि किया गया था लेकिन एक बीचे बाद भी फूरिस के हाथ पूरी करीके से खाली है, बारदार के बाद पूरिस महितमे में हड़कम मचा हुआ और जादा जानकारी के लिए जादा बाच्चीज के लिए सीधे स्वीश हमारे साथ SSV एके शुक्ला जूट चुके हैं पोन लाइन पर रहा शुक्ला साब एक दिन हो चुका है लेकिन अभी तक कोई जानकारी कोई सुराग का जा रहा है रही है कि पूलिस के हाथ नहीं लगा व्यापारी के अपरंट के बादchine के लिए देखेम लोगे लगातार प्रयासरत हैं और आशानवीत हैं और हमें अपने प्रयासों के पूरा विस्वास है और हम आशा करते हैं कि हम पूरी कोशिश करके जल्दी जल्दी इस अफर्थ व्यापारी को मुख्स कराएंगे जी किस तरीके से कदम उठाए जा रहे हैं इस पूरे मामले को लेकर क्योंकि बार-बार जो कारे प्रणाली है वो सवालों के घेरे में आ रही है एक दिन का वक्त यहां पर बीट चुका है और अभी इस मामले में कोई बड़ी खामिया भी हाथ नहीं लगी है देखे हम अपना काम चीक तरीके से कर रहे हैं हमने कई टीमें बना रखी हैं अपना सब एक और सवाल आपसे करना चाहूंगी कि जिस तरीके से पूरे स्थिक को देखते हुए हाला कि मामला अपरण का बताया जा रहा है लेकिन पुलिस किन किन आंगल से तलाश कर लिए इस पूरे मामली की देखे जो भी पॉसिबल एंगल्स है चाहे उनकी जाती रंजेशों का हो या कुछ अबाहन का हो जो भी संभावित है हमने किसी कॉर्ण को छोड़ा नहीं है हम सब से एक साथ काम कर रहे है तो क्या लग रहे है कि कब तक कब तक पुलिसस मामली से निपटलेगी हम बहुत जल्दी कोशिश कर रहे हैं अब भॉष्षे के संभन में कोई भॉष्षबाई तो नहीं कर सकता लेकिन इता जिरूर कह सकता हूं कि बहुत ज्यादा वक्त नहीं लगेगा पूरे मामने को लेकर जादा वक्त नहीं लगेगा पुलिस पूरी मुस्तेदी के साथ काम कर रही है और हर दिशा में कदम उठाए जा रहे हैं शुक्रिया आपको शुक्रा साहब आप जुड़े आपने बाचीत की